देखिए, आपके घर में कोई भी त्यौहार हो, चाहे होली हो, चाहे दिवाली हो, या फिर आपके घर में शादी क्यों ना होने वाली हो, कोई नया घर बन रहा हो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है, आप अपने घर को पेंट करवाते हैं ताकि आपका घर अच्छा लग सके, चमकदार लग सके। अब ऐसे में अगर आप इसी फील्ड में बिजनेस स्टार्ट करना चाहें तो क्या चल सकता है? बिल्कुल चल सकता है, क्योंकि आज के टाइम में जिस तरीके से ये दुनिया विकसित होती जा रही है, आपके आसपास का माहौल जो है वो लगातार विकसित होता जा रहा है। ऐसे में पेंट की ज़रूरत तो बहुत ज़्यादा पड़ती है। अब इस फील्ड में अगर आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस बिजनेस के सारे पॉइंट्स आज की इस video में आपको पता चलने वाले हैं। कुल ऐसे छः पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनको अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं तो अगर आप पेंट शॉप के बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हेलो एंड welcome friends, मेरा नाम है Anoop Singh और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। इसी तरीके से हाई क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप किसी भी लेटेस्ट video की लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर सकें। So let's get started. Point number one कि आपको प्रॉपर प्लानिंग करनी होगी। प्रॉपर प्लानिंग से अब मेरा मतलब क्या है कि मतलब आपको पेंट के बारे में पहले तो ज्ञान होना चाहिए। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने पेंट की दुकान खोल ली, आपको पेंट का कलर ही नहीं पता है कि भाई ये फ्रोजी होता है, ये ये होता है, ये होता है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कलर होते हैं, कई कलर्स को मिक्स करो तो एक कलर बन जाता है। तो आपको कलर्स के नाम पहले पता होने चाहिए। इसके लिए आप मार्केट में रह सकते हो, आपके आसपास का जो कलर मार्केट है आप वहाँ रह सकते हो, सीख सकते हो वहाँ पर कुछ दिन काम करके, उससे आपको कुछ पैसे भी मिलेंगे, कुछ ज्ञान भी मिलेगा और आप एक शॉप स्टार्ट करने के लिए रेडी भी हो जाओगे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपको पहले प्लानिंग बनानी होगी कहाँ पर आप शॉप खोलने वाले हैं, कितना इन्वेस्टमेंट होगा, कितना आप उसमें प्रॉफिट कमा सकते हैं, ये सारी चीज़ों के बारे में आप पहले से कैलकुलेट करके चलेंगे तभी आगे जाकर आप सफल हो सकते हैं। वरना बहुत सारे लोग हैं जो ये सारी चीज़ें पहले नहीं सोचते हैं, सिर्फ प्रॉफिट प्रॉफिट देख लेते हैं और जब वो मेहनत करना स्टार्ट करते हैं तब उनको पता चलता है अरे भैया कैसी गली में आ गए, उस वक्त उनको पछताना पड़ जाता है। तो आपको ना पछताना पड़े इसलिए आप पहले से ये सारी चीज़ें सोच समझ के चल लेंगे। पॉइंट नंबर टू, अब पेंट शॉप हो या फिर कोई भी शॉप हो, उसका लोकेशन बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है उसको रन करने के लिए। तो आपको सबसे पहले ये ध्यान देना है कि आप किस लोकेशन पर अपनी शॉप को स्टार्ट करने वाले हो। अगर आपको कहीं पेंट के मार्केट में शॉप मिलती है, भाई बल्ले बल्ले हो जाएगी आपकी, क्योंकि वो ऐसा मार्केट रहेगा जहां पर सारे उसी चीज़ से रिलेटेड कस्टमर्स आएंगे। तो जाहिर सी बात है आपके दुकान में ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स आते रहेंगे, क्योंकि अगर आप किसी चीज़ के एक्सपर्ट हो और उसी की मार्केट में आप अपना काम शुरू करते हो तो उस चीज़ की ज़रूरत जिन जिन लोगों को है वो उसी मार्केट में आते हैं। आपके आसपास की दुकान में अगर कुछ लोग जाएंगे तो कुछ लोग आपके पास भी आएंगे। अगर आपको पेंट की शॉप मार्केट में नहीं मिल पाती है तो आप क्या कर सकते हो कि किसी चलती रोड पर, हाईवे पर, कम से कम हाईवे पर ना सही तो अच्छी खासी चलती रोड पर तो कम से कम आप स्टार्ट करेंगे, तब आपके चलने के चांसेस ज़्यादा हैं। वरना आपको बाद में पछतावा भी हो सकता है कि भाई नहीं चल रही है, या फिर अलग-अलग टाइप के प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। देखिए, किराया थोड़ा मुश्किल हो जाए दुकान का, वो इतना मैटर नहीं करता है, वो आप मैनेज कर लेंगे, पर अगर आपकी दुकान चलेगी ही नहीं फिर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। पॉइंट नंबर थ्री, चलो मान लिया आपने लोकेशन का भी एक अच्छा सा चयन कर लिया, आपको लोकेशन के बारे में भी पता चल गया कि मैं इस लोकेशन पर शॉप स्टार्ट करने वाला हूँ, आप पूरी तरीके से रेडी हैं शॉप स्टार्ट करने के लिए। अब यहाँ पर आपको क्या ज़रूरत पड़ेगी, जो पेंट में लगने वाली मशीनरी होती है, मान लीजिए आपका वॉल पर पेंट करने वाला जो रोलर हो गया वो हो गया, या फिर रेगमाल हो गया, या फिर आपका प्राइमर हो गया, या फिर हम बात कर लें आपकी पुट्टी हो गई, या फिर इसके अलावा अगर हम वाइट सीमेंट हो गया, ऐसे जो अलग अलग पीओपी जैसी चीज़ें होती हैं जो पेंट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, उसके बिना पेंट नहीं हो सकता है। इन सारी चीज़ों के बारे में भी आपको साथ ही साथ जानकारी लेनी है। इसके लिए जहाँ पर आप पहले काम करते थे वहाँ पर इन सब चीज़ों के बारे में आपको धीरे धीरे करके पता चल जाता है। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप जिस फील्ड में मालिक बनना चाहते हो उस फील्ड में कुछ दिनों के लिए नौकर बनो, ताकि आपको मालिक बनने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो सके। अब आपने अगर किसी दुकान में काम किया है तो इसका एक बहुत बड़ा प्रॉफिट ये होता है कि आपको ये पता चल जाता है कि उस दुकान का मालिक जो था वो सामान कहाँ से मंगा रहा है, कैसे मंगा रहा है और कितनी मात्रा में मंगा रहा है, और आप बाद में उसी डीलर से कांटेक्ट करके अपने दुकान के लिए वही सामान मंगा सकते हो, उसी कीमत पर मंगा सकते हो, चाहे तो उससे कम मात्रा में मंगा सकते हो, चाहे तो उससे ज़्यादा मात्रा में भी मंगा सकते हो। पॉइंट नंबर फोर, अगर आप एक पेंट की शॉप स्टार्ट कर रहे हो, अच्छी दुकान स्टार्ट कर रहे हो, एक अच्छे लेवल पर स्टार्ट कर रहे हो, तो आपको नगर पालिका में जाकर परमिट और लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। इसके अलावा आपको ट्रेड लाइसेंस और जीएसटी की ज़रूरत पड़ेगी। आपके पास जीएसटी नंबर होना कंपलसरी होगा, क्योंकि आप एक बड़े लेवल पर पेंट की शॉप स्टार्ट करने वाले हो तो आपको गवर्नमेंट को टैक्स भी देना हुआ करेगा अगर साल में आपका 20-22 लाख से ऊपर जाता है तो। अगर आपको जीएसटी के बारे में इतना ज़्यादा नहीं पता है तो आप किसी एक्सपर्ट सीए की हेल्प ले सकते हो जो आपकी मदद अच्छी तरीके से कर सकता है। Now point number five की आपको दो ऐसे बंदे रखने पड़ेंगे जो कि हमेशा आपके शॉप पर रह सकें, आपकी हेल्प कर सके, क्योंकि यहाँ पर आपको पेंट जो देना होगा लोगों को उसके लिए आपको बंदे चाहिए होंगे, क्योंकि आपके वहाँ वाइट सीमेंट भी होगी, पुट्टी भी होगी, पीओपी भी होगी। तो फिर दो ऐसे बंदे ज़रूर होने चाहिए आपके दुकान पर जो आपकी हेल्प कर सकें, ताकि आपकी दुकान अच्छे से चल सके। अब बात करते हैं कि आपका इसमें इन्वेस्टमेंट कितना हो जाने वाला है। तो मान लीजिए आप अपने दुकान का किराया रख लीजिए, उसका कुछ एडवांस देना होगा वो रख लीजिए। कम से कम अगर आप एक अच्छे लेवल पर शॉप स्टार्ट कर रहे हैं तो पाँच से सात लाख रुपए का सामान रख लीजिए अपने दुकान का। कुछ मजदूर आप जो रखेंगे अपने दुकान पर उनके बारे में आप अगर कैलकुलेट कर लेते हैं उनका कुछ रख लीजिए। कम से कम यहाँ पर आपको एक पीसी तो चाहिए होगी कंप्यूटर, जिसमें आप बिलिंग कर सकते हैं, जीएसटी रजिस्ट्रेशन वगैरह जो जो भी होगा उसमें आपको जीएसटी बिलिंग करना होगा, वो सारी चीज़ें। तो आपके पास एक अच्छा कंप्यूटर होना भी ज़रूरी है, कम से कम पचास हज़ार रुपये का एक कंप्यूटर रख लेते हैं। यहाँ पर जो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट होने वाला है वो आप साढ़े आठ लाख रुपए से दस लाख के बीच में रख लीजिए, क्योंकि इतने में एक अच्छी सी शॉप स्टार्ट होकर चल सकती है, रन करना स्टार्ट कर सकती है। और अब हम बात करते हैं कि इसमें अर्निंग कितनी होगी। तो देख लीजिए, अगर आपके जो शॉप है वो अच्छी तरीके से चल रही है बिना किसी प्रॉब्लम के, अच्छे खासे कस्टमर हर रोज़ आ रहे हैं, तो आप पचास से साठ हज़ार रुपये मंथ का अर्न कर सकते हो। पर अगर आपके दुकान पर कस्टमर नहीं आ रहे हैं तो ये रेशियो जो है आपका वो कम भी रह सकता है। अब बाकी तो आपके सेलिंग पर डिपेंड करता है कि कितने ज़्यादा कस्टमर आपके शॉप पर आ रहे हैं, और वो डिपेंड करता है कि आपने एडवर्टाइजमेंट कैसी की है अपनी दुकान की, क्योंकि इसके लिए आपको प्रचार करने की भी ज़रूरत पड़ सकती है स्टार्टिंग में। और आपके दुकान में ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आए, इसके लिए आप क्या कर सकते हो कि आपके एरिया में जितने भी पेंट वाले एक्सपर्ट हैं, जो लोग पेंट किया करते हैं लोगों के घरों को, उनसे बात करके रखिए कि भाई आप किसी के वहाँ पेंट करने जाएंगे, उनको अगर पेंट लेना होगा तो आप उनको मेरी शॉप पर लेकर आइएगा, उसके कुछ परसेंटेज आप उनको देंगे तो वो खुद ब खुद आपके दुकान पर कस्टमर्स को लेकर आना शुरू हो जाएंगे। बस क्या है कि आपके एरिया में जितने पेंट वाले कारीगर हैं उनसे आपको बात करके रखना होगा कि भाई साहब कोई कस्टमर मिले तो सीधा मेरे पास लेके आना है। यहाँ पर मैं मानता हूँ कि आपके प्रॉफिट का कुछ परसेंट जाएगा, पर ऐसे में आपको कस्टमर्स की कमी कभी नहीं पड़ने वाली है। ओके गाइस, अगर video अच्छी लगी हो तो Instagram पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वरना आप Instagram पर जाकर सर्च भी कर सकते हैं Anoop Singh underscore A S K. Video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।